So hello friend, ये question valuation of business, valuation of firms, equity share की वैल्यू निकालना, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है SFM का। और ये क्वेश्चन मस्ट ट्राई क्वेश्चन है। एग्ज़ाम से पहले इस क्वेश्चन को ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि इस क्वेश्चन में ग्रोथ में दो बार चेंज हो रहा है और उसी के साथ साथ कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी अभी तक जैसे कि होता था कि एक ही कॉस्ट ऑफ कैपिटल से हम लोग वैल्यू निकालते थे, इसमें दो बार चेंज भी हो रही है। तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको करने से आपको एक ही क्वेश्चन में दो तीन चीज़ों का प्रैक्टिस हो जाएगी। तो टेलीग्राम के चैनल पे ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसमें क्या है कि ये question ABC India Limited market leader in printing industry है। तो इसमें क्वेश्चन में ये है कि ये 2009 की डिटेल्स दी हुई है, 2009 की डिटेल्स दी हुई है, जिसमें आपका शेयर प्राइस 66 है, आउटस्टैंडिंग डेट 1934 लैक्स है। <clears throat> बाकी ये सब डिटेल्स है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये है, ये रही है annual growth rate in net operating profit and in working capital from 10 to 14, मतलब कि 2010 से 2014 तक हमारी ये दो चीज़ों में 8% की ग्रोथ रहेगी, नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे और वर्किंग कैपिटल में। उसके बाद जो 2014 के बियॉन्ड है उसमें 6% का लगेगा। और ये देखिए आप, जहाँ पे ये येलो से हाईलाइटेड है, ये लिखा हुआ है 2015 में 240.336 रुपीज़ लैक्स रुपीज़ का फ्री कैश फ्लो है, मतलब कि ये टर्मिनल वैल्यू इस क्वेश्चन में निकाल के दे दी है। तो क्वेश्चन बहुत अच्छा है। और इसमें देखिए नीचे जब आएंगे आप, यहाँ पे एक लाइन बोली हुई है, debt is expected to decline by 30% in 2014, मतलब कि जो हमारा ऊपर का जो डेट है 1934, वो 2014 के लास्ट में इसका 30% पे ऑफ हो जाता है। तो इसकी भी कैलकुलेशन करनी है। तो ये पे ऑफ होने के कारण ही हमारा जो डेट है उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो वैल्यू जब कम हो जाएगी तो हमारी कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी चेंज हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन के सोल्यूशन पे चलते हैं और इसमें जो जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है वहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये क्वेश्चन है आपका, तो इसमें आप सॉल्व करेंगे तो ईजी वे में आपको समझ में आ जाएगा। तो मेन प्रॉब्लम इसमें ये है कि ये देखिए यहाँ पे आपका जो डेट लिया गया है वो 1934 लिया गया है और आपका जो ये निकाला गया है कॉस्ट ऑफ कैपिटल ये इतना 13.54% है। और ये जो निकाली गई है ये 2014 तक की है, क्योंकि 2014 के लास्ट में पे ऑफ कर दिया गया है 30%। तो 30% जब पे ऑफ कर दिया गया है तो हमारी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो देखिए यहाँ पे आके चेंज हो गई है। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉस्ट ऑफ कैपिटल ये चेंज हो गई है। स्टार्टिंग में देखिए यहाँ पे क्या थी, ये थी, और नीचे जो है आपकी इतनी है। तो ये टर्मिनल वैल्यू के लिए निकाली गई है और ये इतनी वैल्यू आई है।
जो डेट है, डेट जब उसमें से 30% आप लेस करेंगे, जो आपको यहाँ पे इसने शो किया है, तो आपकी वैल्यू इतनी हो जाएगी, इसलिए आपकी कॉस्ट ऑफ कैपिटल में भी चेंज आ गया है। तो अब इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद वैल्यू निकाल रहे हैं, तो देखिए वैल्यू निकालने के बाद ये देखिए PV of free cash flow up to इतना, उसके बाद कंटिन्यूइंग वैल्यू और टर्मिनल वैल्यू इतना। तो ये वैल्यू जो आ रही है आप ये देख सकते हैं कि पहले हमने इसमें यहाँ पे ये चार्ट बना के 2010 से लेके 14 तक में ये प्रेजेंट वैल्यू निकाल ली है जो कि आपकी इतनी आ रही है। उसके बाद टर्मिनल वैल्यू, क्योंकि उसके बाद तो कांस्टेंट ग्रोथ है 6% की, तो उसके हिसाब से, और आपके क्वेश्चन में दिया भी हुआ है पहले से 2015 ऑनवर्ड से कैश फ्लो का ये रहेगा, तो उसी को हमने सॉल्व करके यहाँ पे ये देखिए जो हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ था, जो क्वेश्चन में हमारे दिया हुआ था उसी में हमने ग्रोथ का फॉर्मूला लगा के गॉर्डन ग्रोथ मॉडल, फिर उसके बाद उसको वैल्यू निकाल के हमने प्रेजेंट पे ला दिया, तो हमारी ये वैल्यू आ गई। तो अब आप इसको टोटल करेंगे तो हमारी टोटल वैल्यू ये आ रही है, ठीक है। और आप जानते हैं कि जब शेयर की वैल्यू निकालते हैं तो वो फर्म की वैल्यू आई है, फर्म की वैल्यू आई है, तो अब इसमें से हम डेट हटाएंगे। तो ये है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में क्या किया है, जो उसने 30% पेड किया है 2014 के लास्ट में, उसके बाद वाली वैल्यू को उसने ले लिया है यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पे 1353.80 लाख रुपीज़ आया है। और जबकि हमारा प्रेजेंट में कितना था, हमारा प्रेजेंट में इतना था, ये था 1934। तो उसके बाद इसमें से ये वैल्यू निकाला है जिसके कारण ये वैल्यू आ रही है। तो प्राइस निकालने पे हमको पता चला है कि ये ओवर वैल्यूड है, क्योंकि वैल्यू हमारी आ रही है 7 रुपीज़ 6.622 रुपीज़ और मार्केट में रेट चल रहा है 66। तो इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब हम प्रेजेंट की इक्विटी निकाल रहे हैं और टर्मिनल में भी उसका हमने इफेक्ट ले लिया है, तो हम क्यों यहाँ पे 70% ही डेट की वैल्यू ले रहे हैं जबकि 2014 की निकाल। तो आप इसको दो तरीके से कर सकते हैं। अगर आपने इस तरह से भी किया है तो ये भी सही है, और अगर आप ये वाली वैल्यू को भी लेंगे स्टार्टिंग की 1934, उसके बाद भी वैल्यू निकालेंगे वो भी सही है, क्योंकि इसमें दो अजम्पशन बन गई है। इसमें दो अजम्पशन ये बन गई है कि किसी ने सोचा है कि हम 2014 के लास्ट में निकालेंगे वैल्यू, तो हमने स्टार्टिंग में उसको पे कर दिया है उतना पोर्शन, तो वो इतनी वैल्यू ले सकता है। और कोई अगर कहेगा कि हमने इसको पे किया आखिरी में, तो आखिरी में पे कर दिया है तो हमारी 1934 ही अमाउंट रहेगी। और ऐसे ही ICA ने भी इसके दो अल्टरनेटिव दिए हुए हैं। ये merger and acquisition question 65 है, merger and acquisition का जो चैप्टर 13 है उसमें आप देखेंगे तो ऑल्टरनेटिव में ICA ने दो सोल्यूशन दिया है। एक में उसने 1353.80 लाख की वैल्यू लेके निकाला है और एक में उसने 1934। बाकी कैलकुलेशन सेम है। हाँ, लेकिन कॉस्ट ऑफ कैपिटल दोनों में चेंज होगी क्योंकि ग्रोथ चेंज हुई है और वो पेड किया गया है, तो इसीलिए यहाँ पे लिया गया है। तो I hope अब डाउट क्लियर हो गया होगा। बाकी आप क्वेश्चन PM का भी देख सकते हैं, उसमें भी इस तरह से सोल्यूशन किया हुआ है और उसने दो तरीके से सॉल्व किया है। तो आपको अगर इससे लेना है उससे कर सकते हैं, उससे लेना है उससे। तो करिएगा इसको, क्वेश्चन बहुत प्रैक्टिस करने लायक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। I hope कोई प्रॉब्लम हो तो बताइएगा, और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और चैनल है उसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you.